केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नज़र आमाद्मी पार्टी के लिए बीते कुछ दिनों से मुसीबते बढ़ती चलिया रही है दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने केज जिवाल को पूछ ताज के लिए समन जारी किया था हालक की आमाद्मी पार्टी ने साफ कर दिया है कि दिल्ली के सीम अर्विंद के जिवाल एडी के आफिस नहीं जाएंगे पार्टी के ओर से दी गई जानकारी के मताबिक के जिवाल मध्य प्रदेश के सिंग रोली में पंजाब के सीम भगवंद मान के साथ एक रोड शो करेंगे दिली के मुक्य मंत्री अर्विंद केजडिवाल थोड़ी देर में अपने घर से मध्य प्रदेश के लिए रवाना होंगे और यहां सिंग रोली में रोड शो करेंगे तुम्हें आपको बता दे कि मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को 230 विधानसबा सीटों पर एक ही चरण में वोटिंग होनी है पार्टी ने इस चुनाव में 70 सीटों पर अपने उमीद वार उता रहे हैं इससे पहले दिल्ली के मुख्य मंत्री और आमादनी पार्टी के सैयोजग केजडिवाल ने इडी की ओर से भेज गए समन पर एक तीखी प्रतिक्रिया दी है केजडिवाल ने कहा है कि इडी का नोटिस गैर कानूनी और राजज़िती से प्रेरित है इस नोटिस को बीज़ेपी के कहने पर भेजा गया है केजडिवाल ने आरोप लगाया कि उन्हें नोटिस इसलिए भेजा गया है ताकि वे चार राज़ियों में चुना प्रचार ना कर पाएं उन्होंने कहा कि इडी तुरंट नोटिस वापस ले प्रवतन देशाल यानिकी इडी ने गुरुवार को दिल्ली सरकार के एक और मंत्री राज़कुमार आनंद के परिसरों पर छापे मारी की है ये कारवाई डिराई की उस शिकायत पर की गई है जिससे अंतरास्ची हवाला लेंदेन और जूटी गोशनाओं के तहट साथ करोड से अधिक किसी मशुलक चोरी जैसे आरोप शामिल है मंत्री राज़कुमार के करीब दरजनुभर ठिकानों पर एडी की कारवाई जारी है इससे पहले दिल्ली के सीम और आमादमी पार्टी के सायोजग केश जिवाल ने एडी की ओर से भेज़े गए समन पर एक तीखी प्रतिक्रिया दी केश जिवाल ने आरोप लगाया है कि उन्हें नोटिस इसलिए भेज़ा गया है ताकि वे चार राज़े में चुना प्रचार ना कर पाएं और अपनी पार्टी को पीछ रखे उन्होंने ये भी खा कि ये एडी तुरंद अपना नोटिस वापस ले